फिल्म में माइंड घुमा दिया जब Ibrahim का फोटो नोटिस बोर्ड पर दिखाया गया। अब यहाँ बहुत सारी पॉसिबिलिटी है, या तो Ibrahim बहुत बड़ा कांड करके वांटेड है, या फिर वह कपिल से भागकर यहाँ वहाँ काम करता फिरता है और इसीलिए बहुत सारे कपिल उसे ढूंढ रहे हैं और शायद इसीलिए इतना बड़ा फोटो पुलिस के नोटिस बोर्ड पर लगाया गया है। इसीलिए नजीब को छोड़कर वह किसी दूसरे कपिल के तलाश में गया हो। इसे अपना घर जाना ही नहीं था, वो तो नजीब और हकीम को मदद करने के लिए आया था। मैं भी उसका अपना कोई नहीं है और क्या पता उसके घर में बहुत बुरी ही सिचुएशन हो, इसीलिए वो अपना घर जाना ही नहीं चाहता है ना। इंटरेस्टिंग कहानी। वैसे कहानी में सबसे दर्द भरी ज़िंदगी किसकी थी, नजीब, हकीम या Ibrahim की? नजीब जो बहुत दुख दर्द सहता है लेकिन वह अपना घर वापस चला जाता है। हकीम जो भूख और प्यास के चलते रेगिस्तान में ही दम तोड़ देता है, या Ibrahim जो विदेश में इतनी बुरी तरह से फंसा हुआ है जो अपना घर जा ही नहीं सकता और वहाँ दर दर भटक रहा है। अपना राय ज़रूर कमेंट कीजिएगा।